पैसे तो हम सभी बचाना चाहते हैं बट मार्केट से ऐसे प्रोडक्ट्स हम लेके आते हैं जो बहुत ज़्यादा महँगे होते हैं, काम तो वो आते हैं बट अगर वही प्रोडक्ट हम डीआईवाई के तौर पे घर पे बनाएँ और आपके घर को चमकाएँ, वो भी कम खर्च में तो क्या कहना। आज से पहले आपने ये वीडियो क्यों नहीं शेयर किया, ये बोलने पे आप मजबूर हो जाओगे। चलिए आज देखते हैं कुछ अमेजिंग से tips. Hello friends and welcome back to my channel. चलिए कुछ नया सीखते हैं, Amazing Tips देख लेते हैं। आज आपके पैसे तो बचने वाले हैं, आपका काम जल्दी ख़त्म होने वाला है, स्मार्ट बनने वाले हैं आप, और घर और किचन दोनों ही चमकने वाले हैं। एक ऐसा डीआईवाई बताऊंगी जिसको आप यूज़ करके सारी चीज़ों को साफ़ कर सकते हैं। तो इसके लिए हम मिक्सी जार ले लेंगे और सबसे पहले हम ले लेंगे गेहूं का आटा, जो हमारे घर पे नॉर्मली अवेलेबल होता है। एक कटोरी सेट कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंगली सारे मेजरमेंट ले लीजिएगा। अब एक चौथाई कप आप ले ले बेकिंग सोडा, जो हम खाने में यूज़ करते हैं। एक चौथाई कप के करीब ही आप ले ले कोई भी कपड़े धोने वाला पाउडर, जैसे सर्फ है, टाइड है, जो भी आप यूज़ करते हो वो ले ले। इसके बाद हम डाल देंगे आधा कप से थोड़ा सा कम नमक। नमक आप जितना डालेंगे उतना चलेगा, जो खाने में यूज़ करते हैं वही नमक। और तीन बड़े चम्मच के करीब हम डालेंगे नींबू के फूल। ये आराम से आपको मिल जाता है, बहुत ही सस्ता मिलता है, कॉन्सेंट्रेटेड होता है। लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं, बट हम इसका पाउडर बना रहे हैं इसलिए नींबू का फूल डाल रही हूँ। अब मैं इसमें डालूंगी फूड कलर। ये टोटली ऑप्शनल है, मार्केट जैसा बता रही हूँ इसलिए मैं इसमें फूड कलर डाल रही हूँ रेड कलर का। अब इसको एक बार चला लेंगे। ये देखिए इसको चला लिया है। अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब पानी। इससे क्या होगा, जो कलर हमने डाला था वो एक्टिवेट हो जाएगा। ये देखिए पिंक कलर आया, यानी जो pink stuff है ना, जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग चल रहा है, pink stuff से ये साफ़ करो वो साफ़ करो, यानी pink stuff बोलो या pitambari बोलो, वो हमारा रेडी है। ये हमारा इतने सस्ते में घर पर रेडी है। इससे आप क्या क्या साफ़ कर सकते हैं वो सारा इस वीडियो में बताऊंगी। पसंद आ रही है वीडियो तो एक लाइक कर दीजिएगा और दूसरों को ज़रूर शेयर करिएगा और वीडियो को छोड़िएगा नहीं। अब जैसे त्यौहार आ रहे हैं, मंदिर के बर्तन भी रोज़ ही होते हैं, मंदिर के बर्तन तो साफ़ कर सकते हैं, फर्श साफ़ कर सकते हैं, टाइल साफ़ करते कर सकते हैं, गैस सिंक, जो भी चिपचिपी चीज़ है, चिपचिपी कढ़ाई को भी इससे साफ़ कर सकते हैं। मैं बता देती हूँ आपको, pitambari पाउडर जो 200 ग्राम होता है, 58 टू 60 रुपीज़ का आता है, ये हमने 10 रुपये में ही बना लिया और उससे भी ज़्यादा, यानी 200 ग्राम से भी ज़्यादा ये बना है फ्रेंड्स। सबसे पहले मैं आपको बर्तन साफ़ करके बताती हूँ, चाहे वो स्टील हो, कॉपर हो, ब्रास हो, एल्यूमिनियम हो, आप इस स्टफ से साफ़ कर सकते हैं। बस आपको इसको एक्टिवेट करने के लिए वाइट विनेगर यूज़ करना होगा या लेमन भी आप यूज़ कर सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छी तरह से साफ़ होगा। ये देखिए बबल्स आ रहे हैं क्योंकि हमने इसमें बेकिंग सोडा डाला था और विनेगर डालने की वजह से ये एक्टिवेट हो जाता है। बस आपको करना कुछ नहीं है फ्रेंड्स, अप्लाई करना है। मैं ऐसी ही टिप्स लेके आती हूँ जिसमें आपका मेहनत कम लगे, समय कम लगे और आप आपका टाइम आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ आप स्पेंड कर सको। ये देखिए, लगाने मात्र से ही कुछ मिनट में ही, कुछ सेकंड्स में ही बोल सकते हैं कि इतना फ़र्क आ गया, कुछ घिसा भी नहीं है। मैं फिर से थोड़ा सा और ले लूँगी और इसे फैला लूँगी। और मैं ये भी बताना चाहती हूँ कि ये हाथों के लिए भी एकदम सेफ़ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप डायरेक्टली भी इसको हाथ लगा के कर सकते हैं। ये जो pink stuff है ना, मैजिक क्रिएट करता है फ्रेंड्स, गंदगी को फुला देता है और एकदम अच्छी तरह से सारी चिकनाई को हटा देता है। तो बस आपको इसको अप्लाई कर लेना है अच्छी तरह से। इस प्लेट में ज़्यादा कार्विंग है तो ऐसी अगर बहुत ज़्यादा गंदी हो चुकी है प्लेट तो आप इसको थोड़ा छुरी से या आप कोई धारदार चीज़ से इसको साफ़ कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल मैं इसे 10 मिनट के लिए छोड़ रही हूँ। 10 मिनट बाद फ्रेंड्स ये देखिए कितनी अच्छी तरह से साफ़ हुआ है। अब नॉर्मली एक बार मैं इसे घिस लूँगी। ये देखिए पहले अगर आपने देखा था प्लेट की हालत कैसी थी और अब देखिए एकदम चमक चुका है। एक्चुअली 10 मिनट भी आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है, ये इंस्टेंट रिजल्ट आपको देता है। बट मैं आपको हमेशा ये बोलती हूँ, जब भी कोई चीज़ को आप अप्लाई करते हैं गंदगी फुलाने के लिए, आप बर्तन धोना स्टार्ट कर रहे हैं तब आप इसको अप्लाई करके छोड़ दें, सारे बर्तन हो जाए उसके बाद ये बर्तन को करिए। इसे वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद कॉपर ब्रास को आप इमीडिएटली पोंछ लें, क्योंकि पानी के दाग जल्दी से लग जाते हैं, वो एयर के साथ रिएक्ट कर जाते हैं। तो इसको पोंछ ले, इसे वाइप कर ले और आपके सामने रिजल्ट है। फ्रेंड्स, मात्र दस रुपए में अगर हम ऐसा पाउडर बना सकते हैं, ऐसा स्टफ़ बना सकते हैं, pink stuff जो ट्रेंडिंग है, बहुत ज़्यादा महंगा है, आप अमेज़ोन पे भी चेक कर सकते हैं। तो मैं आपके लिए ये डीआईवाई लेके आई हूँ ताकि आपके पैसे बचा सकूँ। चलिए अब गैस के आसपास, चाहे वो स्टील का हो आपका स्टोव या आपका इस तरह से कांच का हो, बस थोड़ा सा आप कटोरी में पाउडर ले लें, उसमें आप डाल दें लेमन या वाइट विनेगर और इसको एक्टिवेट करके आप अप्लाई कर दें। जहाँ स्क्रूज होते हैं, ये साइड में जहाँ ग्लास का जहाँ स्टार्ट होता है वहाँ पे भी गंदगी पूरी जमा हो जाती है। आ, हम इसे डेली डिप क्लीन तो नहीं कर पाते, बट हाँ दो से तीन दिन में आप ये इसको अप्लाई करके छोड़ दें और बाद में इसको पोंछ लें, कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। मैं ब्रश से इसे अच्छी तरह से अप्लाई कर रही हूँ, ये देखिए। और वैसे ही आप बर्नर को भी साफ़ कर सकते हैं, कुछ फ्राई कर रहे हैं तो टाइल्स है तो टाइल्स को भी साफ़ कर सकते हैं। बस इसको अप्लाई करना है, पाँच मिनट छोड़ना है और वाइप कर लेना है। वैसे ही आपका जो कुकिंग एरिया है उसको साफ़ कर सकते हैं, सिंक एरिया है उसको साफ़ कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप इससे साफ़ कर सकते हैं। यहाँ बर्नर की मैं ये नहीं बोलूँगी कि इसकी काया पलट हो जाएगी जैसे सब बोलते हैं, पर इसके जो होल्स है वो एकदम हंड्रेड परसेंट खुल जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। एकदम अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगा और ये भी बहुत हद तक साफ़ हो जाएगा। ये देखिए मेरे हाथ में आप देख सकते हैं, इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। अब ये देखिए इसको छोड़ दिया था, अब मैं इसको फिर से एक बार घिस लूँगी ब्रश से। ब्रश इसलिए क्योंकि छोटा जो स्क्रू होता है तो उसकी अंदर जो गंदगी फंसी होती है उसको निकालने के लिए आपको टूथब्रश का यूज़ करना है। फिर वाइप से पोंछ ले और अच्छी तरह से इसे सुखा ले। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से चमक चुका है नमक की वजह से स्टील पे भी काम करता है, नींबू के फूल जो डाले हैं उसकी वजह से एल्यूमिनियम पे भी काम करता है, बेकिंग सोडा की वजह से गंदगी फूलती है और सारे जो हमारे पास बर्तन होते हैं उस पर ये काम करेगा, ये बिल्कुल भी सेफ़ है। और ये देखिए बर्नर कितनी गंदगी इसमें से निकली है। बस इसका जो मेन पॉइंट है कि आपके होल्स बर्नर के खुले होने चाहिए, वो ब्लॉक नहीं होने चाहिए। बस एक बार स्क्रबर से मैं इसे घिस लूँगी। अगर आप चाहते हैं कि एकदम चम, चमक जाए तो वैसा भी वीडियो मेरे चैनल पे है कि बर्नर एकदम चमक गए, बट जैसे ही हम फिर गैस पे उसे रख के ऑन करते हैं तो फिर से ये का बर्नर काले ही होते हैं, बट इसके होल सारे एक एक करके सारे खुल चुके हैं। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही सस्ता ये डीआईवाई हमारा बनके रेडी है। आई होप अब आप जो अमेज़ॉन पे pink stuff देख रहे हैं, जो ट्रेंडिंग है, बहुत ज़्यादा महंगा है, या मार्केट से pitambari ला रहे हैं, वो ना लाए। इस फेस्टिवल में पैसे बचाए और ये वाला धमाकेदार डीआईवाई ज़रूर बनाएं। फ्रेंड्स, इसकी कोई एक्सपायरी डेट नहीं है, तो जब तक ये चल रहा है तब तक आप इसे चलाइए। तो ये हुई ना सोने पे सुहागा वाली बात। तो इसे कोई भी एयरटाइट कंटेनर में भर के आप स्टोर करें। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट बात कि इसमें हमने एक चम्मच जो पानी डाला था उसके वजह से इसको एक घंटे, एक डेढ़ घंटे स्टोर करने से पहले आप एक प्लेट में निकाल के सुखाएं और उसके बाद आप इसको कोई भी कंटेनर में भर के रख दें। और इसे एक्टिवेट करने के लिए आप लेमन जूस या विनेगर का यूज़ करें। कैसी लगी आपको आज की डीआईवाई ज़रूर कमेंट करें। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको आज का वीडियो? था ना बहुत ही यूज़फुल। एक बार ये डीआईवाई ज़रूर ट्राई करिए, भले छोटी कटोरी बट ट्राई ज़रूर करिए और वापस आके आपके फीडबैक भी दीजिएगा। अगर आपको यूज़फुल लगी है मेरी वीडियो और पसंद करते हैं मेरी वीडियो तो लाइक और शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और एक छोटा सा लाइक आपका मुझे मोटिवेशन करता है और भी अच्छे वीडियो बनाने के लिए। और सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ ताकि आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना कर सको और आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.